ब्रोकोली घर पे है या फिर आप ब्रोकोली खाने के बहुत शौकीन हो, कुछ हटके और नया टेस्ट में खाना चाहते हो तो बिल्कुल सही जगह पे आए हो। ये रेसिपी खास आपके लिए। तो hello everyone, welcome to love kitchen. शुरू करते हैं। यहाँ पे हमने एक मीडियम साइज़ के लिया है ब्रोकली, जिसको बड़े बड़े टुकड़ों में काटा। एक बड़े साइज़ गाजर लिया है, अनियन ले लिया है तीन, जिसे बड़े बड़े टुकड़ों में काटा। और ब्रोकली के जो डंठल है उस डंठल को छील के एकदम बारीक बारीक चॉप कर लिया है। ले लिया है एक मीडियम साइज़ के आलू, लिया है मटर यहाँ पे आधा कप जितना। तो चलिए, और साथ में एक शिमला मिर्च ले लिया है और कुछ अनियन जिसे हम चॉप करके लेंगे। बनाने के लिए पैन बिठा चुकी हूँ, सरसों के तेल डाला है ज़रूरत के अनुसार, डाल दिया है तेज पत्ती दो तोड़ के, मेथी के दाना डाला एक चम्मच जितना। अब एक एक करके जो सब्जी पकने में टाइम लगते हैं वो एक साथ में डालेंगे, जैसे कि आलू और ये ब्रोकोली के जो डंठल है, गाजर है, और साथ में बड़े बड़े टुकड़ों में कटी हुई ये जो प्याज है ये भी डाल देंगे। तो सब कुछ मिला देंगे। इस टाइम फ्लेम को हमने हाई पे रखा है। एक से डेढ़ मिनट इस तरीके से हाई फ्लेम में पका लेंगे। अब इस टाइम हम डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक, फिर से मिला देंगे। अब इस सब्जी को पकने के लिए हम ढक के छोड़ देंगे। तो करीब दो से तीन मिनट जितना ढक के पका लिया है हमने। तो चलिए अब ढक्कन खोल लेते हैं। तो जो सब्जियों में से पानी निकला था वो पानी इस टाइम सूख चुके हैं और सब्जी थोड़ा-थोड़ा पकना शुरू हो गए हैं। तो इस टाइम जो हमने ले लिया थे अनियन उसे चॉप कर लिया है, साथ में बारीक कटी हुई हरी मिर्च लिया है और जो मटर हमने लिया था वो मटर भी डाल देंगे। सब कुछ फिर से मिला लेंगे। जिन लोगों को भी फूल गोभी से प्रॉब्लम होता है, यानी कि डाइजेस्ट करने में प्रॉब्लम होते हैं, अक्सर मैंने सुना है कि फूल गोभी ना लाया करिए क्योंकि उससे बहुत गैस बनता है, तो आप ब्रोकोली खा सकते हो। सबसे मेन बात ना, ये बहुत फ़ायदेमंद है। जैसे कि ये कैंसर होने से बचाते हैं, आँखों की रोशनी बढ़ाते हैं, क्योंकि इसमें विटामिन ए का मात्रा ना भरपूर होते हैं और हमारे हार्ट के लिए भी बहुत फ़ायदा है और साथ ही साथ इसमें इम्यूनिटी सिस्टम को भी हाई करते हैं। तो देखिए, हमने हल्दी पाउडर डाल के मिक्स्ड करके कुछ टाइम और फ्राई कर लिया था। उसके बाद जो शिमला मिर्च यानी कि कैप्सिकम है और जो ब्रोकली लिया था वो इस टाइम डालेंगे। ब्रोकली और कैप्सिकम दोनों को ही ओवर कुक नहीं करना पड़ता है, तो इसीलिए सारे सब्जियों को पहले फ्राई कर लेंगे, फिर लास्ट में जाके ये दोनों चीज़ों को ऐड करना है।
अब देखिए अच्छे से मिला देने के बाद अब इसमें ये ब्रोकोली और शिमला मिर्च पकने के लिए हल्का से पानी जैसा टेक्सचर चाहिए, क्योंकि हम तेल बहुत यूज़ नहीं करेंगे। तो इसमें हमने डाल दिया है मीडियम साइज़ के दो टमाटर, एक चम्मच हमने डाल दिया है यहाँ पे साउथ इंडियन वाला गरम मसाला, आपको इजीली मिल जाएंगे मार्केट में, या फिर आप कोई भी अपना फेवरेट गरम मसाला डालो। एक चम्मच जीरा पाउडर और डाल दिया है करी पत्ता। तो करी पत्ता यहाँ पे हल्का सा सूखा हुआ है, हमने थोड़ा सा हाथों से तोड़ के डाल दिया है, जिससे अच्छा सा एक खुशबू आ सके। मिला दिया है। अब इस टाइम हम डालेंगे छोटे-छोटे दो टुकड़े गुड़ का और साथ में डाल दिया है इमली का टुकड़ा, जितना आप खट्टा पसंद करते हो। एक चम्मच डाल दिया है सफ़ेद तिल। ये जो कॉम्बिनेशन है ना करी पत्ता के साथ, वो गजब स्वादिष्ट लगते हैं। मिला देंगे। तो यहाँ पे मैंने बीज समेत ही डाल दिया है इमली। इमली का पानी डाल सकते हो या फिर उसका बीज निकाल के भी आप डाल सकते हो। मिला देंगे। गुड़ के जगह पे चीनी भी डाला जा सकता है, लेकिन गुड़ डालने से ज़्यादा healthy हो जाते हैं। इस टाइम फ्लेम को मीडियम टू स्लो करके मैंने कुछ मिनटों तक और पका लिया है। ये सब्ज़ी एकदम अच्छे से पक चुके हैं। अब लास्ट में जो हमने एक चम्मच इतना साबुत धनिया लिया था उसे हल्का सा रोस्ट कर लिया है, यानी कि खाली तवा पे हमने भून के उसका अच्छा सा पाउडर तैयार कर लिया है। अब मिला के एक मिनट जितना और पका लेंगे और बस ये सब्ज़ी हमारी तैयार है। ये सब्ज़ी खाने में बिल्कुल साउथ इंडियन स्वाद आया है, क्योंकि इसमें इमली, गुड़ और जो करी पत्ता का स्वाद मिलजुल के है ना, इसमें ना ही बहुत ज़्यादा तेल है ना ही बहुत ज़्यादा कोई मसाला। इस तरीके से आप अगर बनाते हो तो मैं आशा करती हूँ आपको और आपके फैमिली मेम्बर्स सभी को पसंद आने वाले हैं। तो देख लीजिए ब्रोकोली एकदम अच्छे से पका है, यानी कि ना बहुत कच्चेपन है और ना ही बहुत ओवर कुक है। ये ब्रोकोली 90% जितना कुक हो चुके हैं, तो ये परफेक्ट है। तो फ्लेम को ऑफ करेंगे और परोस देंगे गर्मा-गर्म हमारे ब्रोकोली के healthy sabji. फ्रेंड्स, इससे पहले भी मैंने ब्रोकोली के मसालेदार सब्जी, ब्रोकोली के साथ पनीर के मसाला और साथ में ब्रोकोली अंडा के कॉम्बिनेशन काफ़ी सारा अलग-अलग तरीके से ब्रोकोली की सब्जी रेसिपी शेयर किया है और आप सबने बहुत ज़्यादा पसंद किया है और अच्छे-अच्छे कमेंट किया था उसमें। तो उसका भी लिंक मैंने दे दिया है, आप चाहे तो देख सकते हो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो इसके साथ हमने ले लिया है रोटी, थोड़ा सा चावल, साथ में हमने थोड़ा सा फ्रूट्स ले लिया है जो मेरे पास इस टाइम था। थोड़े से मिल्क ले लेंगे एक कप जितना। तो फ्रेंड्स, ये तो था आज के हमारे दोपहर का खाना, यानी कि लंच टाइम का खाना, और साथ में दाल भी है, वो अभी पक रहे हैं। तो, तो फ्रेंड्स, आज के हमारे स्वादिष्ट ब्रोकली के सब्जी के साथ ये लंच की रेसिपी आपको कैसा लगा है मुझे बताइएगा कमेंट करके।
और आप भी बन सकते हो Love kitchen के फैमिली मेम्बर अगर आप रोज़ाना healthy टेस्टी यूनिक रेसिपीज़ देखना चाहते हो तो। तो अभी तुरंत कर लीजिएगा Love kitchen चैनल को सब्सक्राइब। तो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली रेसिपी में। Tata, bye bye, take care.